आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर जामिया मिल्लिया इस्लामिया में बीपीटी यानी बैचलर इन physiotherapy का entrance exam देना चाहते हैं, इस वीडियो में application form, entrance exam, exam pattern, syllabus और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के साथ साथ ही रिजर्वेशन का जो वहाँ पे क्राइटेरिया है, फ़ी कितने लगते हैं एडमिशन को लेकर, सीट्स क्या कितने हैं, उसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन रहेगा। वीडियो एंड तक देखिएगा, आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। सो, सबसे पहले अगर हम एप्लीकेशन फॉर्म की बात कर लें, खासकर बीपीटी का, तो मा, मान के चले, क्योंकि देखिए एप्लीकेशन फॉर्म जब आएंगे तो ऐसे नहीं सिर्फ बीपीटी का ही आएंगे, सारे कोर्सेज का एप्लीकेशन फॉर्म आएगा एक बार में ही। तो ऐसे में आपको बस यही है कि इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो अपडेटेड रहने की कोशिश करें, अदरवाइज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आते हैं एप्लीकेशन फॉर्म पे। तो मान के चले कि आपका मार्च अप्रैल के में जामिया का एप्लीकेशन फॉर्म आ सकता है, क्योंकि जैसे कि आप जानते ही हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जामिया इस बार सी you set में शामिल नहीं हो रहा है, जैसा कि अब तक न्यूज़ आर्टिकल से आया है, एक कुछ दिन पहले हमने इस पर वीडियो बनाया था। तो इससे पता चलता है कि जामिया का जो entrance है वो खुद ही मतलब अपना आप खुद ही कराएगा। अब आते हैं कि इसका entrance exam कब तक हो सकता है। एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें तो मार्च अप्रैल के बीच मान के पूरे चांसेस हैं, हो सकता है दो चार दिन पहले ही आगे भी हो जाए, लेकिन यह कि उसी के बियॉन्ड में रहने वाला होगा। और वही entrance exam की बात कर लें तो हो सकता है कि मई से जून का जो मंथ होने वाला होगा उसमें आपके entrance exam हो जाएंगे। उसके लिए बस यही कि आपका प्रिपरेशन अच्छा से होना चाहिए, आप जितना ज़्यादा ज़्यादा रिवीजन करेंगे पूरी चांस है, क्योंकि जामिया में जो बीपीटी में जो एडमिशन का सिलेक्शन है, प्रोसेस है, वो कोई जेई नीट वगैरह का सीन नहीं है। बस डायरेक्ट आप जामिया में जाकर entrance exam दीजिए और बीपीटी में एडमिशन लीजिए। तो ये मैंने आपको बताया। इसके साथ ही यहाँ पे बता दें एडमिशन फ़ी को लेकर, बीपीटी में जो एडमिशन का जो फ़ी है वो सेवन हंड्रेड है, और इसके अलावा कुछ ऐसे कोर्स है जिसमें फाइव फिफ्टी भी है। लेकिन बीपीटी में अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, एडमिशन नहीं बल्कि फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, तो सेवन हंड्रेड बाद बाकी एडमिशन फ़ी अलग है, ये तो सिर्फ फॉर्म अप्लाई करने का चार्जेज है। और इसके अलावा बात करें यहाँ पे, तो अब मैं आपको डायरेक्ट कोर्स पे आ रहा हूँ। सो बीपीटी को लेकर बेसिक जो इन्फॉर्मेशन है, बेसिक की बात करें तो यहाँ पे centre for physiotherapy and rehabilitation science में देख सकते हैं कि यहाँ पे एमपीटी और बीपीटी है। बीपीटी को लेकर बात करें bachelor of physiotherapy, तो यहाँ पे देख सकते हैं यानी कि four four year and six month something के आसपास इनके कोर्सेज हैं। सीट्स की बात करें तो टोटल फोर्टी सीट्स है, और ईयरली पेमेंट यानी एक वन ईयर में आपको twenty one thousand eight hundred payment करना पड़ेगा। इसका मतलब फोर आपको हर साल जो है वो twenty one thousand eight hundred आपको पेमेंट करना पड़ेगा। ये मैंने आपको बीपीटी के बारे में बता दिया, यानी कि कोर्स और फी स्ट्रक्चर को लेकर कि आपका एडमिशन होने के बाद कितना फ़ी लगेगा। इसके अलावा कुछ जनरल गाइडलाइन है, लेकिन उनसे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वहाँ पे रिजर्वेशन का, जो कि आप अगर समझेंगे और तो आपको ही फ़ायदा होगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स इस फ़ायदे को नहीं उठा पाते हैं। अब जैसे क्या है वहाँ पे रिजर्वेशन, देखिए जा मुस्लिम जो स्टूडेंट्स है, मुस्लिम में ख़ासकर जो जनरल है, जैसे शेख, सैयद, पठान, मलिक, जामिया के अकॉर्डिंग वो आ, मुस्लिम माइनॉरिटी वाले कैटेगरी में आते हैं। और इसके अलावा और यहाँ पे जैसे रिजर्वेशन जो है, जैसे मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, कि थर्टी परसेंट जो है वो मुस्लिम माइनॉरिटी स्टूडेंट्स के लिए है, मुस्लिम में वही शेख सैयद पठान। तो जब आप फॉर्म फिल करेंगे वहाँ पे ऑप्शन मांगता है, तो अगर वो आप मुस्लिम माइनॉरिटी सेलेक्ट करेंगे इसका मतलब आपको तीस परसेंट का फ़ायदा मिलेगा। पर ओवरऑल ये है कि आपके एंट्रेंस कैसा देते हैं उस पर, क्योंकि हर जैसे जनरल से मुस्लिम का जो कट ऑफ का डिफरेंस मात्र दो से तीन मार्क्स का ज़्यादा नहीं जाता है, या चार मार्क्स से ज़्यादा नहीं हो जाता है। अब आते हैं टेन परसेंट जो है वो मुस्लिम गर्ल्स के लिए रिजर्व है और मुस्लिम ओबीसी के लिए यहाँ पे ten percent, total fifty percent seats बात करें तो मुस्लिम स्टूडेंट्स के लिए रिमेनिंग जो फिफ्टी परसेंट है वो समझे नॉन मुस्लिम के लिए या जनरल स्टूडेंट्स के लिए रिजर्व है। मैंने आपको जो चीज़ें था वो समझा दिया। अब आगे जैसे कुछ और भी है लेकिन ये एडिशनल है, ये उसमें सीट ख़राब नहीं करते, इनका अलग ही सीट है यहाँ पे। तो ये जो है वो जिनके अंदर डिसेबिलिटी जो उनको पाँच परसेंट का रिजर्वेशन मिलता है, इंटरनल स्टूडेंट्स को भी यहाँ पे रिजर्वेशन है, कश्मीरी माइग्रेंट को भी, जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट्स को भी, और साथ ही आउटस्टैंडिंग प्लेयर को भी, एनसीसी कैडेट के साथ साथ एनएसएस वॉलंटियर को भी यहाँ पे रिजर्वेशन मिलता है। वही अगर एंट्रेंस टेस्ट सेंटर की बात करें तो मोस्ट प्रोबेबली आपका एम सॉरी जामिया कैंपस में ही हो रहेगा या जामिया दिल्ली में ही रहेगा, क्योंकि इनके होम टेस्ट सेंटर नहीं होते हैं। हाँ, इन केस आने वाले वक्त में अगर सी you set में जाएगा, हालांकि इस साल तो कंफर्म है कि सी you set के थ्रू इसका एंट्रेंस नहीं होगा जामिया का, लेकिन अगर आने वाले वक्त में जाएगा तो भले शायद हो सकता है कि आपको मौका मिले एंट्रेंस टेस्ट सेंटर होम जहाँ आप हैं वहीं पे आपको देने का एग्जाम मौका मिले। लेकिन अभी के हिसाब से यानी दो हज़ार बाईस में जो देना चाहते हैं उनको दिल्ली जाकर जामिया में ही एग्ज़ाम देना पड़ेगा। सो, यहाँ पे आपके बीपीटी जो प्रोग्राम है यानी बैचलर ऑफ physiotherapy का, यहाँ पे उन्होंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मेंशन कर रखा है। एटलीस्ट आपके ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट मार्क्स है, मतलब आपका हो सकता है पीस बैकग्राउंड, तो इसमें मोस्टली पीसीबी बैकग्राउंड ही मांग रहा है कि पीसीबी फ्रॉम रिकॉग्नाइज बोर्ड या यूनिवर्सिटी। तो अगर आपके पीसीबी हैं तो एटलीस्ट आपके फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। साथ ही पीसीबी में बायो, फिजिक्स, केमिस्ट्री और इंग्लिश में एटलीस्ट, यानी कि साफ पेपर का ही नाम दे दिया इन्होंने कि इंटरमीडिएट या equivalent examination under ten plus two system with biology, biology होना चाहिए, फिजिक्स होना चाहिए, केमिस्ट्री। तो ये यहाँ पे ये कि साइंस वाले बैकग्राउंड को लगता है, यहाँ साइंस वाले बैकग्राउंड I think दे सकते हैं, बट यहाँ पर उन्होंने मेंशन नहीं करा, सिर्फ पीसीबी यहाँ पे साफ मेंशन कर दिया है। तो ये इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, याद रखिएगा। पेपर कोड बी ट्वेंटी फाइव, मतलब अगर कोई Questions paper हो उसमें अगर बी ट्वेंटी फाइव लिखा हुआ है इसका मतलब वो बी पी टी के Questions paper है। और अगर आप Questions paper एसेस करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में instagram का link है और telegram का भी है, जहां से भी उन दोनों में कहीं से भी अगर कोई भी इशूज हो तो instagram पे मैसेज करके रिसीव कर सकते हैं विद टर्म्स एंड कंडीशन। अगर आप Syllabus एसेस करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram का link है, वहाँ से आप एसेस कर सकते हैं। याद रखें इनके जो Syllabus है वो नॉर्मली चेंज नहीं होते हैं, पहली चीज़। दूसरा ये कि ये Syllabus जो है आपके स्टैंडर्ड की बात करें तो एलेवन ट्वेल्व बेस्ड है, जो कि सीबीएसई का आज के टाइम में जो Syllabus होता है वो है। इसमें फिजिक्स का Syllabus मेंशन है। तो अगर आप N C E R T eleven twelve ढंग से दबा के पढ़ते हैं तो आपका सिलेक्शन मिलने का बहुत चांस है यहाँ पे, बट रिवीजन बहुत ज़्यादा करिएगा जितना ज़्यादा हो सके। तो ये फिजिक्स का Syllabus है, टोटल टेन पेजेज में है Syllabus, ये आप डाउनलोड कर लीजिएगा।
नहीं तो telegram का link है, वहाँ से आप एसेस कर सकते हैं। एंड ये अभी भी हम फिजिक्स पे थे। अब इसके बाद जो है केमिस्ट्री का Syllabus मेंशन है, तो ये केमिस्ट्री का Syllabus देख सकते हैं। एंड इसके बाद बात करें थर्मोडायनेमिक है, रेडॉक्स रिएक्शन है, हाइड्रोजन है, आपको पढ़ के जाना है। Some P block, hydrocarbon and solid state solution के बारे में आपको पढ़ कर जाना है। इसके बाद आपको बायो का पार्ट, क्योंकि इसमें अब जैसे इसे ही तो दिक्कत है। अब जैसे मान लीजिए कोई पीसीएम वाला स्टूडेंट्स है तो वो वो तो बायो पढ़े नहीं है, तो वो तो वैसे भी साइड हो जाएंगे, इसलिए उन्होंने पीसीबी मेंशन कर रखा था, क्योंकि आपको बायो का लेवल नॉलेज होना चाहिए। तो ये बायो का टॉपिक है जो आपसे पूछा जाएगा, human physiology, reproduction and genetics and evolution and biology and human warfare. So ये आपके पीसीबी का जो Syllabus है मेंशन है और इसी से ही आपके हंड्रेड एमसीक्यू बनेंगे। अब I think in इन सब का वेटेज लगभग सब कॉमन ही होगा, जैसे कि मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है थर्टी थ्री थर्टी थ्री के आसपास हो, थर्टी थ्री थर्टी थ्री और थर्टी फोर। बट आप Questions paper देख लीजिएगा। हाँ, Questions paper एसेस करने के लिए मैंने आपको पहले ही बता दिया, instagram का link है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ आप मैसेज कर सकते हैं। Thank you for watching this video. बस बेसिक गाइडलाइन मैं आपको थोड़ा सा गाइडेंस दे दूं। एक तो ये कि आप Syllabus एसेस करिए जो कि आपको मिल गया यहाँ से, दूसरा Questions paper एसेस करने की कोशिश करिए, और तीसरा आपके पास इलेवन ट्वेल्व का पीसीबी का नॉलेज अच्छा होना चाहिए, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का। एंड उसके बाद जो है आपको Questions paper में जो पूछा जा रहा है उसके अकॉर्डिंगली आपको, क्योंकि ऑब्वियसली नॉलेज होगा ये चीज़ और ये Syllabus भी आपको पता चल गया होगा, लेकिन Questions paper से आपको एक आइडिया लग पाएगा कि इसका लेवल क्या है, स्टैंडर्ड क्या है, क्योंकि हर यूनिवर्सिटी का अपना अपना स्टैंडर्ड होता है। तो उसी हिसाब से आपको आइडिया भी लग जाए कि हाँ भाई कैसा पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, एंड then उस हिसाब से तैयारी करिएगा, मल्टीपल टाइम रिवीजन करिएगा, सिलेक्शन का पूरा चांस रहेगा। जब आप रिवीजन ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे ऑब्वियसली आपको नॉलेज हो जाएगा। Thank you for watching.